दोस्तो यह कानी है एक मालिक और एक सेरू की यह मालिक जिदर भी जाता था तो यह सेरू उनके साती रहता था घर आकर यह मालिक जब भी इन पेड़ों को पानी पिलाता था तो सेरू भी देखता था कि आके यह मालिक क्या कर रहा है सेरू को ठंडी ठंडी चाव में बड़ा बैठने का मज़ा आता था तो सेरू इस पेड के निचे ही बैठता था एक दिन यह माली अपने सेरू को खाना देने के लिए आता है और बड़े प्यार से इस सेरू को खाना देता है खाना देने के बाद यम माली गर के अंदर जा रहा था लेकिन चक्कर आने के कारण यम माली गिर जाता और इस माली की मिर्थी हो जाती है जब दोस्तो सुबह गाव वालों को पता चला तो अंतिम संसकार के लिए लकडियों की जुरूत होती है जिस पेड के निच्चे सेरू बेटता था उसी पेड को कार देते है बाद में दोस्तो ये बेजुबान जानवर बहुत ही दुकी होता है और अब मुझे कौन खाना देगा और मैं किस पेड के निच्चे बैटूंगा बाद में दोस्तों यह सेरो एक छोटे पेड को रोजाना पाने पिलाता था ताकि यह जल्द से जल्द बड़ा हो जाए